नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विकास सिंह और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं एक और फ्रेश वीडियो में। फाइनली दोस्तों यार एक बहुत ही ज़्यादा डिमांडिंग टॉपिक आप सभी की तरफ से लेकर के आया हूँ आज, जहाँ पर एक फ़ोन को एज अ पीसी यूज़ करेंगे। जी हाँ दोस्तों, अपना Redmi Note 10 मैंने लिया है, इसको एज अ पीसी यूज़ करेंगे हम, और दूसरा यानी Poco X3 Pro के अंदर हम स्टॉक रोम फ्लैश करेंगे। हम fastboot rom फ्लैश करने वाले हैं जो कि कंप्यूटर से की जाती है अक्सर। दोस्तों पहले ही बता दूँ आपको कि वीडियो बहुत ही ज़्यादा लेंथी होगा यहाँ पर, तो पूरा वीडियो ज़रूर देख के जाना, एक भी पॉइंट मिस करोगे और उसके बाद यहाँ पर यार कमेंट में बिल्कुल भी मत लिखना कि यार आपने ये ढंग से नहीं बताया। मैं बिल्कुल भी कंप्यूटर का यहाँ पर यूज़ नहीं करने वाला, कुछ भी एडिट करना है, फाइल हमें एडिट करनी है, सब हम इसी फ़ोन से करेंगे। तो पूरा वीडियो एंड तक देखना, तभी आपको इस पूरी चीज़ें समझ में आ पाएगी। तो फटाफट चलते हैं यहाँ पर अपने फ़ोन स्क्रीन पे और देखते हैं कि किस तरीके से आप इसको फ्लैश कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए दोस्तों आपको ज़रूर एक फ़ोन की ज़रूरत होगी, जैसे कि मैंने बताया, और एक ओटीजी आपके पास होना चाहिए। तो ओटीजी ऑलमोस्ट सारे नए फ़ोन जितने भी आते हैं सभी सपोर्ट करते हैं। तो चलते हैं यहाँ पर फटाफट से चलते हैं अपनी टेबल पर और मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से पूरा प्रोसेस करना है। तो आ चुके हैं अपनी फ़ोन स्क्रीन पे और यहाँ पर सबसे पहले जो आपको स्टेप करना है कि अपने फ़ोन का या जो भी आपके पास MI का या पोको का फ़ोन है उसकी fastboot rom डाउनलोड करनी है। तो उसके लिए हमको क्या करना है, यहाँ पर लिखना है Xiaomi fastboot ROM करके लिख दो तो अपने आप आपको, ठीक है, सबसे ऊपर वाला एक आएगा, ये मैं आपको नीचे दे दूंगा ये साइट, वैसे Xiaomi firmware updater, ठीक है, आपको इस साइट पे जाना है सबसे पहले। इस साइट में जाने के बाद दोस्तों आपने यहाँ पर जो है अपने फ़ोन का नाम लिखना है। वैसे यहाँ पर सर्च का ऑप्शन आता है, ये रहा यहाँ पर सर्च का ऑप्शन। अब मुझे यहाँ पर अपने Poco x3 Pro के लिए चाहिए तो मैं यहाँ पर लिखूंगा Poco x3 Pro। अब हमें इंडिया वाले के लिए चाहिए तो हमने इंडिया वाले के लिए लिखना है यहाँ पर। तो ये देख सकते हो X3 Pro India 12.0.5.0 जो बिल्कुल लेटेस्ट है, यहाँ पर लास्ट में आ रहा है डाउनलोड, ठीक है। उसके बाद ये आ गया Poco x3 Pro, हमने खोल लिया इंडिया वाला। उसके बाद नीचे नीचे जाओगे आपको दो रोम मिलेगी, ठीक है। तो देख सकते हो एक आपको मिलेगी यहाँ पर रिकवरी रोम, टाइप लिखा है ना रिकवरी, हमें रिकवरी वाली नहीं करनी, हमको करनी है फास्ट बूट वाली। हम नीचे जाएंगे तो हमको फास्ट बूट वाली भी देखने को मिल जाएगी। इसी तरीके से आपको अपने फ़ोन के लिए भी डाउनलोड कर लेनी है, ठीक है। यहाँ पर डाउनलोड स्टार्ट करोगे तो डाउनलोड शुरू हो जाएगा। तो देखिए आप यहाँ पर ये डाउनलोड शुरू हो चुका है, बट हम ये ऑलरेडी डाउनलोड कर चुके हैं तो हम इसको यहाँ पर काट लेते हैं। अब यहाँ पर इसको आपने एक्सट्रैक्ट करना है। यार एक्सट्रैक्ट तो आराम से आप कर सकते हो किसी भी एक्सट्रैक्टर से, ठीक है। एक्सट्रैक्ट करने के बाद आपको जो है कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगी। तो ये रही देखो वायु, पर ये मतलब एक वर्जन ओल्ड है, 12.0.5 की जगह 4 है मेरे पास, ठीक है। तो मतलब मेरे पास ये पुरानी वाली थी तो मैंने यही सोचा यही कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इतना सारा ये सारा सामान आ गया। अब यहाँ पर आपने क्या करना है, एक्सट्रैक्ट कर ली, एक्सट्रैक्ट करने के बाद इसको छोड़ देना है। यहाँ पर आपने प्ले स्टोर पे जाना है और एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है जिसका नाम है कोड एडिटर, और उसके बाद आपने इसको खोल लेना है। उसके बाद दोस्तों आपने यहाँ पर क्या करना है, वैसे तो ये खाली आएगा, ये अभी लास्ट जो दिखा रहा है वो, ठीक है। तो यहाँ पर आपने इसको यहाँ जाना है, इंटरनल स्टोरेज पे जाना है और उस फोल्डर पे जाना है वायु, ठीक है, ये रहा हमारा जो एक्सट्रैक्ट हमने कर रखा है वो फोल्डर। और उसके बाद आपको वहाँ पर एक फ़ाइल मिलेगी फ्लैश ऑल डॉट बैट, तो आपको इसी फाइल को खोलना है। इसके अंदर और भी फाइल होती है like flash all dot accept storage, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर एक्सेप्ट स्टोरेज और लॉक वाला भी होता है, आपको ये वाला कभी भी नहीं खोलना है, ठीक है। आपको हमेशा जो है फ्लैश डॉट बैट वाला ही खोलना है। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, flash all dot bat dot bat, ये वाला खोलना है आपको, सबसे ऊपर वाला, ठीक है। ये हर फ़ोन के साथ आपको देखने को मिल जाएगी। अब यहाँ पर आपने क्या करना है, मेनली इसको एडिट करना है, ठीक है। हमने खोल रखी है फ्लैश ऑल डॉट बैट। अब इस फाइल को हमने एडिट कर लेना है। एडिट कैसे करना है, पहले दो तीन लाइन आपने छोड़ देनी है। मैं बता देता हूँ कहाँ तक छोड़ना है। देखो फास्ट बूट लिखा है, इसको छोड़ना है, इसको छोड़ना है आपने। उसके बाद आपने यहाँ पर ये देख रहे हो, फर्स्ट लाइन आपको यहाँ से ये पकड़नी है, फास्ट बूट, जहाँ से ये लिखा है फास्ट बूट इरेज बूट। वैसे हर किसी में अलग अलग होता है, लेकिन ज़्यादातर में ऐसा ही होता है। फास्ट बूट मतलब ये ऊपर वाले दो फास्ट बूट छोड़ देने हैं और उसके बीच में ये इतना सारा जो लिखा है इसको भी यहाँ पर छोड़ देना है। आप इसको डिलीट कर सकते हो। मैं इसको यहाँ पर सिंपली क्या करता हूँ, यहाँ से इसको डिलीट कर लेता हूँ, यहाँ तक, यहाँ तक आपने डिलीट कर देना है, ठीक। मैंने इसको कर दिया डिलीट। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना होगा, नेक्स्ट स्टेप आपको यहाँ पर क्या करना है, भाई बहुत लंबा स्टेप है, जैसे कि मैंने आपको बताया था। तो यार चैनल को सब्सक्राइब करना तो बनता ही है, आपके लिए इतनी ज़्यादा मेहनत कर रहा हूँ मैं, तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना। अब यहाँ पर आपने क्या करना है, आपने सबसे पहले इसको हटाना है, ठीक है। आपको ये परसेंटेज हटाना है बीच में से, सब जगह से, इस मतलब फास्ट बूट इरेज बूट, बस इतना ही रखना है, बाकी सब आप जो है यहाँ से हटा सकते हो। आपको इस सारा हटाना होगा, मतलब ये बहुत ही ज़्यादा लेंथी प्रोसेस रहेगा। इसके लिए आपको वैसे कंप्यूटर ज़्यादा हैंडी रहता है, लेकिन अब यहाँ पर हम हमारे पास कंप्यूटर नहीं है, हमने ये शर्त यहाँ पर लगाई है कि हमारे पास कंप्यूटर नहीं है। यहाँ पर देख सकते हो आपने इतना किया इरेज। फिर उसके बाद आपको अगेन यहाँ पर जो है क्या करना है, यहाँ पर इसको फिर से यहाँ पर परसेंटेज को हटाना है और इसी तरीके से हर जगह से परसेंटेज हटाना है। और लास्ट में क्या बचेगा आपके पास, मतलब ये जितना भी फास्ट बूट फास्ट बूट जहाँ तक भी लिखा है आपने इसमें से सब में से ये वाली लाइन हटा लेनी है। आप यहाँ पर फास्ट फॉरवर्ड करके फास्ट फॉरवर्ड करके हम दे, देख सकते हैं कि हमें क्या करना है। मैं आपको एक और दिखा देता हूँ वैसे, ठीक है। तो यहाँ पर भी हमने क्या करना है, फ्लैश इसको छोड़ देना है यहाँ पर। तो देख सकते हो दोस्तों कुछ इस तरीके से आपको करना है। यहाँ पर से ये वाली लाइन को आपको रिमूव करना है। तो दोस्तों इसी तरीके से आपको करना है। देखिए सबसे पहले यहाँ पर फास्ट बूट फ्लैश, फिर उस चीज़ का नाम जो आप फ्लैश करने वाले हैं और फिर उसका वो फाइल का पूरा नाम क्या है, ठीक है, डॉट मतलब टेक्स्ट अगर वो है, जो भी है उसका नाम होना चाहिए। उसके बाद जैसे फ्लैश, उसके बाद यहाँ पर वो छोड़ना है आपने। मैं एक करके दिखाता हूँ आपको सिंपल, ठीक है। यहाँ से इसको हटाना है हमें पूरा, ये हटा देते हैं हम, ठीक है। अब आ गया फास्ट बूट, उसके बाद फ्लैश, और उसके बाद हमें एक मतलब एक परसेंटेज भी होता है, जैसे कि यहाँ पर देखो ये परसेंटेज भी है, परसेंटेज हटा देना है, ठीक है। मतलब फास्ट बूट फ्लैश, उसके बाद उस फाइल का नाम, ठीक है, उस फाइल का हमने नाम ये है, ठीक है, ये परसेंटेज लिखा है डीपी, ठीक है। तो इसको यहाँ तक हमें हटा देना है, यहाँ तक स्लैश तक, और ये भी हमें हटा देना है यहाँ से। उसके बाद सेम सिक्स्थ लाइन के साथ मैं आपको करके दिखाता हूँ। सिक्स लाइन अभी तक मैंने बिल्कुल भी एडिट नहीं करी हुई, ठीक है। एक परसेंटेज हटा रखा है बस यहाँ से, उसको आपने हटाना है। फास्ट बूट फ्लैश, उसके बाद ये भी आपने पूरी लाइन रह देने, रहने देनी है, ठीक है, एक्स कॉन्फिग वाली। उसके बाद आपको यहाँ से यहाँ तक रिमूव करना है, देखो स्लैश के बाद, और आगे तो आपको ये पूरा ही हटा देना है, नहीं कि ये भारी वाली जो पूरी लाइन होती है इसको आपने हटाना है, नीचे वाला मत काट देना फास्ट बूट को यहाँ तक। तो हमने इसको हटा लिया, ये चीज़ होनी चाहिए, ठीक है। इसी तरीके से मैं एक और करके दिखाता हूँ आपको। तो इसी तरीके से आपको सारे कर लेने हैं, ठीक है। मैं सारे यहाँ पर कर लेता हूँ और फिर मैं वापस आता हूँ। गाइज मान लीजिए अगर आपसे कोई गलती हो जाती है तो आपको यहाँ पर क्या करना होगा, आपको सिंपली यहाँ पर एक काम करना है। ये देखिए यहाँ पर अंडू का ऑप्शन है, यहाँ पर बस आपको ये दबाना है। देखिए मान लीजिए कोई गलती हो गई, जैसे मेरे से कोई गलती हो गई तो मैं ऐसे अंडू कर सकता हूँ और बार बार रीडू करने के लिए भी वही स्टेप है। तो इस तरीके से आप अंडू और रीडू भी कर सकते हो यहाँ पर। इसीलिए मैंने आपको एडिटर के लिए बोला था, नहीं तो टेक्स्ट एडिटर तो बहुत सारे आते हैं, उनमें झोल होता है बहुत सारा, ठीक है। तो ये वाला बेस्ट है। इसी तरीके से देखो मैंने सारी कर लिया है यहाँ पर। अगर आप भी करना चाहते हो तो कर सकते हो, नहीं तो ये आगे बस आपको ये याद रखना फास्ट बूट फ्लैश और उसके बाद सी आर सी लिस्ट, ठीक है। आगे वाला पूरा काटना चाहते हो तो पूरा काट सकते हो। ये हमने कर लिया है। अब हमको यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, हमारे को एक बग, बग जिगर नाम की एप्लीकेशन होती है, उसको डाउनलोड करना है, ठीक है। बग जिगर ये एप्लीकेशन है, हमने इसको डाउनलोड कर रखा है। उसके बाद आपने सिंपली क्या करना है, अपने फ़ोन को कनेक्ट करना है। तो ये वाले हम फ़ोन को करेंगे, ठीक है। तो इसको हमें फास्ट बूट मोड पे जाना है। बूट लोडर अनलॉक होना चाहिए डिवाइस का। बूट लोडर के लिए आपको कंप्यूटर की ज़रूरत पड़ती पड़ती है, तो बात आपको पता ही होनी चाहिए। तो यहाँ पर बूट लोडर अनलॉक होना चाहिए, बाकी सब कुछ कुछ नहीं है, फास्ट बूट पे होना चाहिए डिवाइस। उसके बाद दोस्तों ये ओटीजी है, ये भी आपके पास होनी चाहिए, जैसे कि मैंने आपको बताया था। इसको आपने कनेक्ट करना है कुछ इस तरीके से अपने फ़ोन के साथ में। मैं यहाँ पर कनेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको मतलब जिसको आप एज ए कंप्यूटर यूज़ करना है उस फ़ोन के अंदर इसको कनेक्ट करना है, ठीक है। ये हमने कर लिया, जैसे हम कंप्यूटर के अंदर करते हैं कनेक्ट, और दूसरे फ़ोन को हमने कर लिया नॉर्मल वायर से कनेक्ट, ठीक है, इधर से। अब जैसे आप कनेक्ट करेंगे तो हम क्या करेंगे, आपको क्या करना होगा, सेटिंग पे जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको अबाउट फ़ोन में जाना है। यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है, यहाँ पर MIUI, इसको आपने सात बार टैप करना है, ठीक है। उसके बाद आपने नीचे जाना है, नीचे जाने के बाद आपने एडिशनल सेटिंग में जाना है। यहाँ पर डेवलपर में मतलब अलग अलग होता है सबका, ठीक है ये तो डेवलपर ऑप्शन मेनली आपने ऑन करना है। उसके बाद यहाँ पर अगर आपका U S B debugging mode on नहीं है तो इसको भी ऑन कर लेना है। उसके बाद आपने इसको एक्सेप्ट करना है और उसके बाद इसको इंस्टॉल बाय यूएसबी को भी आपने ऑन कर देना है। तो इसके लिए वैसे आपको इंटरनेट चाहिए होता है, बट इतना कुछ ज़्यादा इशू नहीं है इसको करने का, तो उसको छोड़ भी सकते हो, बट इन मतलब सिक्योरिटी के लिए आप ऑन कर लेना उसको। मैंने सिम नहीं डाल रखी इसीलिए वो मना कर रहा है। जितनी बार ये अलाउ कराएगा ये आपको अलाउ करना है, एक्सेप्ट करना है, ठीक है। मैंने यहाँ पर एक्सेप्ट कर लिया, तो वही ये इंटरनेट का इशू आ रहा है। चलिए कोई बात नहीं, यहाँ पर हमारा काम तो हो ही जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं है उसमें। तो गाइज़ मुझे यहाँ पर सिम लगाना पड़ा इस पर, ठीक है, तब जाके हो पाया। तो वो अलाउ करना था ऑप्शन, ठीक है।
तो उसके बिना नहीं, एम आई के फ़ोनों का भाई साहब बहुत सीन है, ठीक है। तो हमने यहाँ पर कर लिया इसको और ये इस तरीके का आएगा, आपने इसको अलाउ कर देना है, ठीक है। अब जैसे ही आप इसको अलाउ कर देंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन आ गया है, तो इसका मतलब हमारा डिवाइस यहाँ पर कनेक्ट हो गया। उसके बाद आपने यहाँ पर ये जो कमांड वाला ऑप्शन दिख रहा है इस पर जाना है और ऐड को इग्नोर करना है। यहाँ पर आपने चेक कर लेना है कि आपका डिवाइस जो है कनेक्ट भी है या नहीं, तो आपने लिखना है फास्ट बूट, ठीक है, डिवाइसेस रन करना है। यहाँ पर आ गया हमारे डिवाइस का नाम। अब आपने यहाँ पर सिंपली क्या करना है, नेक्स्ट जो स्टेप रहेगा यहाँ पर आपने जाना है यहाँ पर अपने जो हमने कोड यहाँ पर लिखे हुए थे, ठीक है, उस पर जाना है और ये रहे वो सारे कोड, शुक्र है ये भी वाइट हो गया, ठीक है। सबसे पहले हमको ऊपर वाला कोड उठा लेना है, तो हम इसको कॉपी कर लेते हैं सबसे पहले। तो हमने इस पूरी लाइन को कॉपी कर लिया और यहाँ पर आके हमको इसको पेस्ट कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर कोई स्पेस हो तो उसको आपको हटाना है और उसके बाद इसको स्टार्ट करना है। अब जैसे आप करेंगे तो ये हो गया यहाँ पर इरेज बूटिंग। इसी तरीके आपने नेक्स्ट, ये बहुत ही लेंथी प्रोसेस होगा गाइज, मैं आपको बता देता हूँ, बिना कंप्यूटर करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है। उसके बाद आपने नेक्स्ट फाइल को कॉपी कर लेना है, नेक्स्ट लाइन को कॉपी कर लेना है। हालांकि ये आप हटा सकते थे, मेरे भी, मैं भी हटा सकता था, लेकिन मैंने हटाया नहीं ताकि आपको थोड़ा अच्छे से क्लियर हो जाए चीज़ें, ठीक है। आपने ये सी आर सी लिस्ट वाली फाइल, अब ये आपने फाइल कहाँ से ढूंढनी है, ऊपर अटैच का एक ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर आपने जाना है, अलाउ करना है। यहाँ पर इस फाइल को कहाँ पर ढूंढना होगा, आपने इंटरनल पे जाना है, अपने इंटरनल में गए, अपने उसी फोल्डर के अंदर जाना है और यहाँ पर इमेजेस के अंदर जाना है। हमने यही फाइलें फ्लैश करनी थी, तो वो क्या नाम है उस फाइल का, C R C, C R C list, ठीक है। तो सी आर सी लिस्ट को आपने यहाँ पर सर्च करना है। तो ये रहा सी आर सी लिस्ट, इसको हम यहाँ पर ले लेते हैं और यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। अब जैसे हमने इसको स्टार्ट किया ये भी यहाँ पर फ्लैश हो गई। अब इसी तरीके से दोस्तों आपको बाकी सारी लाइनें भी इसी तरीके से फ्लैश कर लेनी है एक एक करके। काफ़ी ज़्यादा लंबा प्रोसेस है तो हम इसको यहाँ पर स्किप करेंगे और फटाफट से, मतलब जो जितनी हैवी फाइल होगी जो उसको उतना ही टाइम लगेगा। हालांकि ये बहुत ही हल्की हल्की फाइल है जो अभी आ रही है। तो यहाँ पर हमको क्या करना है, वापस जाना है उधर ही, यहाँ पर इस पर, ठीक है। उसके बाद वापस हमने जो यहाँ पर सिलेक्ट कर लेनी है फाइल। तो ये देखिए यहाँ पर मिल गया हमको स्पार्स लिस्ट, तो हमको यही फाइल करना है फ्लैश, और हम यहाँ पर इसको फ्लैश शुरू कर देंगे। तो इसी तरीके से आपको सारी फाइलें फ्लैश कर लेनी है। अब इसके बाद नेक्स्ट हमारी जो कमांड है वो भी कुछ इसी तरीके की है। यहाँ से इसको टेक्स्ट को हटा देना है और इतना छोड़ देना है, ठीक है। उसके बाद आपने वापस से इधर जाना है, तो एक्स बी एल वाली फाइल हमें चाहिए और हमें इसे फ्लैश करना है। तो इसी तरीके से दोस्तों आपको एक एक करके सारी कर लेनी है। मैं फटाफट से यहाँ से सारी कर लेता हूँ। अब भाई एक जगह पे देखो क्या है, एक जगह पे क्या है यहाँ पर। अब मैंने आपको ये फाइल के नाम मैंने क्यों लिखवा के रखे, बस यही बताने का मोटिव है यहाँ पर।
रोक करके पंद्रहवीं लाइन पे पहुंचा हूँ भाई बड़ी देर बाद, तो एक लाइक तो बनता है, ठीक है। तो फास्ट बूट फ्लैश यहाँ पर नाम देखो अलग लिखा है। अगर मैं तुमको बोलता कि सिर्फ इतना इतना ही नोट डाउन कर लो और इसकी ज़रूरत नहीं है, तो भाई आप यहाँ पर बहुत ज़्यादा कंफ्यूज आते हैं, क्योंकि यहाँ पर ये चीज़ अलग लिखी है। देखो dev C F G B A A K, लेकिन यहाँ पर जो फाइल हमें फ्लैश करनी है वो डेव जी एफ वाली डॉट डॉट एम बी एन वाली ही है, जो ऊपर वाली थी। देख रहे हो सेम ऊपर भी फाइल हमने फ्लैश की थी और नीचे भी हम वही फाइल फ्लैश कर रहे हैं। तो हमको क्या करना है, यहाँ पर ये पूरी लाइन कॉपी कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर। उसके बाद हमने यहाँ पर जाना है और यहाँ पर इसको पेस्ट करना है। अब यहाँ पर हमको ध्यान रखना है, हमने ये वाली फाइल को कॉपी कर लेना, ठीक है। कॉपी कर सकते हो, इसको हटा लो, फिर उसके बाद बैक करके और उसके बाद आपने फिर से यहाँ जाना है, यहाँ पर इसको, इस फाइल को आपने सर्च कर लेना है। अभी आपको काफ़ी इजीली मिल जाएगी, ठीक। अब आप यहाँ पर इसको फ्लैश कर लो सिंपली, ठीक है। इस तरीके से आप लोग इसको फ्लैश कर सकते हो। कुछ दिक्कत आई है अभी वो देखते हैं, चलो कोई दिक्कत नहीं उसमें तो। ये देखो हो गया, ठीक है। अब पता नहीं कुछ वो शायद हमारी जो कमांड थी उसमें कुछ गलती हो गई होगी तो इस वजह से हो गया। तो अभी देख रहे हो यहाँ पर हम सारी कमांडों को एक एक करके फ्लैश कर रहे हैं और भाई मिलते हैं यहाँ पर पूरी फ्लैश करने के बाद। दोस्तों जो सबसे बड़ा प्रोसेस था वो था यहाँ पर सुपर पार्टीशन को फ्लैश करना। करीबन छः जी बी की ये पूरी पार्टीशन होती है, ये इमेज फाइल करीबन छः जी बी की होती है। ये देखो यहाँ पर ये सुपर लिखा है ना, छः जी बी की फाइल होती है और आठ अलग अलग पार्ट में अपने आप फ्लैश होती है, ठीक है। तो इसको बस आपने सुपर वही करके बिल्कुल सेम प्रोसेस आपने दोहराना है, बट सुपर में आपको काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो मुझे तीन सौ उन्नीस सेकंड लगे, अब उस हिसाब से आप टाइम। तो लास्ट में हमारी दो कमांड बचती है, हम उसको भी यहाँ पर फटाफट से फ्लैश कर लेते हैं, जिसमें से पहली है बूट। तो बूट को हम फ्लैश कर लेते हैं और उसके बाद हम रिबूट करेंगे फ़ोन को और देखेंगे हमारा फ़ोन रिबूट होता है या नहीं होता। तो बूट इमेज को भी हमने कुछ इसी तरीके से ले लेना है, यहाँ से लिखना है बूट, सर्च करना है, बूट इमेज आ गई और फ्लैश कर देना है। तो ये भी हो गया दोस्तों यहाँ पर बूट इमेज हमारा फ्लैश। उसके बाद लास्ट हमारी जो कमांड है हम उसको भी फ्लैश कर लेते हैं। एक आध मेरी इसमें कमांड फ्लैश हुई नहीं, फिर भी देखते हैं बूट होता है कि नहीं, क्योंकि वो हुआ ही नहीं तो क्या कर सकते हैं। रिबूट, फास्ट बूट रिबूट हम कर लेते हैं और यहाँ पर फ़ोन हमारा रिबूट हो गया अपने पास। तो यहाँ पर मैं तब तक ये जब तक बूट होता है ये देखते हैं कि बूट होता है कि नहीं। बाकी यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा ये चीज़ें देखो, एक ये था ये एस ई सी करके कुछ, ये फ्लैश नहीं हुआ था, पर इस, ये कोई फ़ाइल नहीं थी, सिर्फ ये कमांड थी। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, ये यहाँ पर देखो हमारा एम यू आई का लोगो आ गया, तो उसको चलने दो फ़िलहाल के लिए। तो ये वाला था वो इरेज एस ई सी, पता नहीं क्या इरेज कर रहा था ये, ये इरेज हुआ नहीं बट ओवर ओवर वाइप हो गया होगा, कोई दिक्कत नहीं उसके लिए। तो इसी तरीके से एक और चीज़ थी, पता नहीं क्या था वो, ठीक है, एक दो बारी करने की कोशिश की थी उसको भी पर नहीं हुआ था। तो देख सकते हो आपने, हमने सारी कमांड को एक एक करके यहाँ पर फ्लैश किया गाइस। और यहाँ पर अभी भी कनेक्ट है यार, कहीं आप सोचो भाई कनेक्ट नहीं कर रखा, कनेक्ट हमने बिल्कुल कर रखा है इसको, ये देखो ये ठीक।
तो अभी हम इसको निकाल सकते हैं, अभी तो कोई दिक्कत नहीं है, तो इसको हम निकाल लेते हैं। तो एक हमने पूरी कमांड को फ्लैश किया यार, बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगी है। तो आपका एक लाइक और एक सब्सक्राइब हमको बहुत ज़्यादा मोटिवेट करेगा गाइस। तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब ज़रूर से कर लो यार चैनल को, और इसी तरीके का बेहतरीन कंटेंट आपके लिए हम लेके आते रहेंगे। तो वेट करते हैं ये बूट हो कितनी देर में होता है, उसका वेट कर लेते हैं, ठीक है। ये भी निकाल दे रहा हूँ मैं, वेट करते हैं इसके बूट होने का। तो फाइनली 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 गाइस, इतनी ज़्यादा मेहनत करने के बाद फाइनली हमारा डिवाइस यहाँ पर फ्लैश हो चुका है, काफ़ी अच्छी तरीके से हो गया, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं आई, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग भी यहाँ पर फ्लैश कर सकते हो, बस यहाँ पर पासवर्ड डालना है। तो मैं एक बार पासवर्ड डाल के इसको सेटअप करके मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि सेम वर्जन पे हम लोगों ने अपग्रेड किया है। और मैं आपको बता दूं कि twelve point six zero point four जो इसका आया हुआ है, इससे पहले हम कौन से वाले पे थे, हम इससे पहले एरो एस पे थे, ठीक है। इससे जस्ट पहले आप देख सकते हो एरो एस का मैंने वीडियो बनाया था और उसके बाद जस्ट मैं इसका वीडियो यहाँ पर बना रहा था। तो ये देख सकते हो, अब मैं यहाँ पर अपना वाईफाई कनेक्ट कर लेता हूँ। तो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर अपना हो गया अनलॉक। अब सिंपली हम यहाँ पर इसको कर देते हैं पूरा सेटअप और फिर मिलते हैं आपसे। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पर सेटअप होता हुआ कंप्लीट, और भाई बहुत सारी मेहनत लगी है, बहुत सारा पसीना बहा है। तो प्लीज़ अगेन से बोल रहा हूँ यार, प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करना अगर नहीं किया हुआ है। तो चलते हैं यहाँ पर सेटिंग की तरफ, और मैं आपको फटाफट से दिखा दूँ हमने जो अपडेट किया है वो बिल्कुल एग्जैक्टली वही है जो इसके बारे में हम बात करते हैं, यानी 12.0.4 हमने अपडेट किया है। और इसका एक अपडेट भी आएगा अभी, देखो आपके सामने ही 12.0.5 हमने बताया था आपको कि वो भी आना है, तो हमने वो वाला अपडेट नहीं किया था, तो यहाँ से हो जाएगा वो अपडेट। चलो ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप काफ़ी इजीली जो है, काफ़ी इजीली नहीं, थोड़ा सा लेंथी प्रोसेस है, लेकिन हाँ भाई ये एक तरीका है फ़ोन टू फ़ोन से फ्लैश करने का अगर आपके पास कंप्यूटर का जुगाड़ नहीं है। आई होप आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा हो वीडियो। सारे जो है डेडिकेटेड लिंक्स जो भी आपको जिस भी फ़ोन के लिए चाहिए वो मैं नीचे सब डिस्क्रिप्शन डाल दूंगा। आई होप आपको वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा हो, और स्पेशली poco x2 वालों के लिए मैं अलग से डाल दूंगा, ठीक है, जो उनको फ्लैश करना है वो वाला। सो लास्ट में बोलता हूँ यहाँ पर अगेन, आई होप आपको वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा होगा, पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो का जरूर से लाइक कर लेना, कमेंट करिए, जरूर बताना वीडियो कैसा लगा। मैं मिलता हूँ दोस्तों आपसे एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में। Bye bye.